हेलो दोस्तो चलो आज बनाते हैं हम लोग पंच मेल डाल जो राजस्तान की फेमस डाल है और यह सब्जी बहुत बहुत अच्छी लगती है तो इसके लिए हमें क्या करना है एक वाटी चनी की डाल यह आधी वाटी मैंने उड़त की डाल ली है और जितने भी मैं माप बता रह हमें चिल्टे की यल्लो वाली वह ली है यह पे ग्रीन वाली डाल ली बता इ hij जो चलते वाली रहती हैं मूधकी डाल वही लिए है Fin. M. मुझकी डाल हम आधी वाटी लिए दो आधी तो अब हमरें चैश्ष लोगती है तीन से चार बार वाश कर लेना है और वाश से 6 सिटी बजाएगे जीस तवाजे से यह बहुत सौफ्ट हो जाएगी और इसमें थोड़ी सी हल्दी जरू से डालिएगा यह देखिए यह मैंने कुकर में रख दिया है और अभी आगे की तयारी करते चलो तो इसके लिए मैंने एक बड़ा सा कांदा लिया है उसको मैंने माटिंग करके चोड़े चोप कर लिया है और इसी तरह से मैंने टमाटर को भी चांप टमाटर बढ़ा वाला उससे भी चॉफ यह चौप कर लिया और साथि साथ अपना यह सीटी बज के खतम हो गई है 5 सिटी इसलिए मैंने बंकर दी और साथिसाथ रसन्य अध्रक और मिर् यह अजमा और जीरा है उसका मैंने यहाँ पर तड़का दिया है यह जैसे ही चटकने लगे वैसे तेजपत्ता हींग थोड़ी से डालनी है और इसे थोड़ा सा जैसे ही इसका आने लगे स्मेल वैसे ही तुरंद अध्रक और यह अध्रक मिर्ची और लसुन का पैस टेट करना है और इसको थोड़े से पकने देने के बाद सोते हो जाने के बाद हमें कांदा जो हमने कट करके रखा था बड़ा डालना है जिस वज़े से यह जल्ली से पक जाएगा यह देख लीजे थोड़ा थोड़ा अभी से तेल छुटना स्टार्ट हो गया है और जैसे तेल छुटना स्टार्ट हो जाए वैसे हमने मिर्ची का जो देगी मिर्च रहती है आपके बास जो भी लाल मिर्च रहेगी वह आ हमने धोखतेशन और पजगता किया लग्र मियाईं कि रहा है कि गरम साला यह बनाओ किचंगिंग मसाला एड़ किया है और व्लास्ट में मैंने कसूरी मेथी एड़ की है उसकी जैसे सुगंद आना स्टार्ट हो जाए आपको ये पंचमेल डाल रेडी हो जाती है अभी इसको हम थोड़ा सा तड़का देगे हमें साराजस्थानी जो बनते हैं उसमें तुदी का बनता ही है तो हम क्यों रेज है चलो हम भी बनाते हैं इसमें मैंने जीरा और सिब लाल मिर्ज का तड़का बनाया है और ये कलर और स्वाद दोनों ही बड़ा देता है ये देख लिए कितना बढ़िया लग रहा है ना देख लिए इसकी उपर हमने डाल दिया अभी ये नहीं वड़िया आ रही है पूरे घर में ऐसा लग रहा है कि कुछ तो पक रहा है ये देख लिए हमारी पंच मेल डाल रेडी हो गई है चलो इसके साथ खाने के लिए हम बाजरी की रोटी तयार करते हैं तो मैंने दो वाटी बाजरी के आट्या ले लिया है ठीके ये घर प वैसी आटे में जितना भी रोजो कड़क पन रहता है वो नरम होना स्टार्ट हो जाते हैं और उसमें सॉफ्टने साती है और जब हम खाते ना तो वह एकदम सॉफ्ट लगता है तो इसने जितना हम मसल सकते ना बाजरी की रोटी बनाकते वक उतना मसलते रहना है ये देख मैं कितना अच्छे से मलसल चुकी हूँ और ये देखिए अभी ये एकदम सॉफ्ट हो गया अभी आटा सॉफ्ट हो जाने के बाद मैंने यहां पर दो से तीन लूई बना के रखी है और इसकी हम रो हम लोग रोटी बनाएगे तो ये बाजरी की रोटी आप हाथ से भी बना है अगर आपको हाथ से नहीं जमता है तो आपको क्या करना है थाली में आपको नीचे आटा रखना है आटा डालने के बाद ऐसे ही नीचे हमें रख देना है ये देख लीजे और फिर इसे हाथ से थेपना है ये देख लीजे मैं आपको हाथ से थेपके भी मैं बताती हूँ इस तरह से भी हम लोग रेडी कर सकते है या हाथ से भी जमता है तो हाथ से भी हम रेडी करके रख सकते है यह हमारी बादरे की रोटी का है हमने कर लिया अभी इसको तवे पे हमें सेखने के लिए रखना है थोड़ा दीरे से रखेगा में थोड़ा सा तूट गई ज़रा गाय करने गई इसके वज़े से आप थोड़ा शांती से कीजेगा यह देख लीजे अभी मैंने यह से ठीक करके पानी थोड़ा सा उपर डाल दिया और उसके बाद इसको सेखने के लिए रखा है और जैसे पानी थोड़ा उपर का सुख जाए वैसे हमें पलट देना है पलट के गेस पे आपको उलट पलट करके इसे सेख देना है यह देखो हमारे बाजरे की रोटी रेडी हो रही है आप खाएगा और जरू से बचाए बताएगा के भई पंच मेल दाल के साथ यह बाजरे की रोटी आपको कैसी लगती है और इसको गी के साथ आपको खाना है बहुत मस देशी की और बाज़रे की रोटी और बुड ओहो कितना बड़िया लगता है आप विखा के जरूर से बताएं कैसा लगे यह देखो पड़ भी आ गया इसके अंदर गी पुरा अंदर तक जाना चाहिए तब ही बाज़रे की रोटी खाने का बहुत मज्यदार लगता है और मैं यह अपनी पंच मेल डाल रेडी हो गए और मेरी आपको रोसोई अच्छी लगती है मेरी रेसिपी अच्छी लगते तो लाइक सब्सक्राइब और शेर करना मत बुलेगा थैंक यू